नीतू की रसोई में आपको बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज हम बना रहे हैं मटर पनीर की सब्ज़ी। आप सभी को पसंद होती है, मुझे भी पसंद है, मेरे बच्चों को भी पसंद है। तो आज हम बना के दिखाते हैं मटर पनीर की सब्ज़ी कैसे बनाते हैं। चलिए। देखिए फ्रेंड, मैंने इस साइज़ का पनीर काट के लिया है। मेरा है ढाई सौ ग्राम पनीर। तो मैंने इसको छोटे छोटे साइज़ में काट के लिया है, ना ज़्यादा छोटा है ना ज़्यादा बड़ा है, देख सकते हैं इतना मोटा है। अब हमारा तेल गरम हो गया, मैंने इसमें तीन बड़े चम्मच तेल डाला है, रिफाइंड ऑयल। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तेल अच्छा गर्म हो जाए जब भी फ्राई करें। तेल गर्म नहीं होगा तो आपका पनीर चिपक जाएगा कढ़ाई में। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे। आधा एक साइड से सिक जाएगा, इसके बाद हम इसको पलटेंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने इनको पलट लिया, इतना ही फ्राई करेंगे हम। आराम से तले क्योंकि तेल उचटता है, सावधानी से। देखिए फ्रेंड, मैंने सारा पनीर फ्राई करके रख लिया। मैं इतना ही फ्राई करती हूँ। आप चाहे तो इसको कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा फ्राई भी कर सकते हैं। अब हम मसाले डालेंगे इसमें। देखिए मैंने खड़े मसाले लिए हैं, दो तेज़ पत्ते लिए थे मैंने, इनको तोड़ के रख लिया है दो भाग में। और यहाँ पे मैंने दालचीनी ली थी एक, इसको मैंने तीन चार हिस्सों में तोड़ के रख लिया है। यहाँ पे दो काली मिर्च, तीन काली मिर्च लिए हैं। यहाँ पे दो लौंग लिए मैंने। अब इनको हम डाल देंगे, इनको फ्राई कर लेंगे सुनहरा होने तक अच्छे से। ये देखिए हमारे मसाले फ्राई हो गए हैं, खड़े मसाले। अब ये हमने देखिए प्याज ली थी, तीन प्याज लिए हैं, दो हरी मिर्ची ली हैं। यहाँ पे हमने लहसुन भी लिया है, तीन लहसुन लिए थे, इनको हमने बारीक काट के रख लिए। बड़े साइज़ के हमारे लहसुन थे। अब इनको हम पहले लहसुन डाल देंगे। लहसुन थोड़ा फ्राई हो जाए, थोड़ा ही फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। ये देखिए हम इतना ही करेंगे। इसके बाद हम प्याज डाल देंगे, हमने बारीक किसके लिए तीन प्याज लिए थे हमने। अब इसको हम चला लेंगे। इसी के बाद हम हरी मिर्ची डाल देंगे। इसको सुनहरा होने तक अच्छे से भून लेंगे हम, जब तक ये सुनहरा नहीं हो जाए। और साथ ही में हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। हमने थोड़ा लहसुन काट के डाला है, हमने तीन कलियाँ हम लहसुन की काट के डाली है बारीक। अब इसी में हम आधा चम्मच के लगभग अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
आपके पास हो तो आप डाल दें, वरना ऐसा भी डाल सकते हैं, काट के इसके डाल सकते हैं। मेरे पास है तो मैंने डाल दिया। देखिए हमारी फ्रेंड प्याज सुनहरी हो गई है। इसको हाई फ्लेम पे ही भूनें, जल्दी भुन जाती है। इतना ही भूनेंगे, इससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे हम प्याज को। अब इसमें हम टमाटर की प्यूरी डाल देते हैं। हमने यहाँ पे बड़े साइज़ के तीन टमाटर लिए थे, हमने इसको कद्दूकस करके लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे, इसको भून लेंगे हम। देखिए फ्रेंड, जब तक भूनेंगे कि टमाटर हमारा तेल ना छोड़ दे, अच्छे से पक ना जाए, जब तक इसको भून लेंगे। एक मिनट के लगभग इसको भून लेंगे। एक मिनट के बाद ये तेल छोड़ देगा। देखिए फ्रेंड, एक मिनट भून लिया है, देख सकते हैं टमाटर ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया। आप ऐसे ही भूनें इसको। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। पहले फ्लेम को कम कर लें, वरना आपके मसाले या टमाटर जल जाएगा। तो आप फिर मसाला डालें इसमें। यहाँ पे मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच से कम और डाल देंगे। आप जितना तीखा कम ज़्यादा खाना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर आधा और डाल देंगे। एक चम्मच हमने गरम मसाला डाल दिया। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा मिक्स करने के बाद इसमें पानी डालेंगे कि अच्छे से पक जाए हमारा मसाला। थोड़ा तेल में चला लेंगे क्योंकि अच्छे से थोड़ा मिल जाए, मिक्स हो जाए। इसके बाद ही हम इसमें पानी डालेंगे। इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डालेंगे कि अच्छे से मसाला पक जाए। अब इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने से अच्छे से मसाला फूल जाता है पानी डालने से। अब इसको भुनने देंगे हम, एक मिनट अच्छे से भूनेंगे, चलाते रहेंगे बीच में क्योंकि जल जाता है। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। मसाला अच्छे से पकेगा नमक डालने से। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको मसाले को अच्छे से पका लेंगे हम। एक चम्मच भर के दही डाल देंगे हम इसमें, थोड़ा सा और भी डालेंगे। दही डालने से बहुत ही अच्छा खट्टापन आता है। मैंने टमाटर भी किसके डाले हैं, इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है हमारी। थोड़ा हम ग्रेवीदार सब्जी बनाएँगे। इसको अच्छे से चला लेंगे, मैंने बताया भी आपको।
क्योंकि हमारा दही फटता नहीं है, इसलिए हम इसको जल्दी जल्दी चला लेंगे और बहुत ही अच्छी हमारी ग्रेवी बनेगी। बहुत ही आसानी से इस तरीके से हमारे बहुत जल्दी झटपट से मसाले पक जाते हैं। इस तरीके से हम सब्ज़ी बनाते हैं तो साथ ही में हम डाल देंगे। देखिए हमारा दही ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया। अब साथ ही में हम डाल देंगे एक कटोरी हमने मटर लिया है, अब इसको हम डाल देंगे। छील के अच्छे से साफ करके धुल के रख लिया था हमने। इसको हम मिक्स कर लेंगे, अच्छे से पका लेंगे दो तीन मिनट। अच्छे से हमारा मटर सॉफ्ट सा ना हो जाए जब तक हम इसको पका लेंगे। आजकल अभी ताज़ी मटर आ रही है तो मटर डाल के मत, मटर के मज़े लो, बढ़िया खाओ। पनीर में डालो, भाजी में डालो, आलू मटर बनाओ या खाली मटर ही बनाओ। मैं आपको खाली मटर भी बना के दिखाऊँगी, आलू मटर भी बना के दिखाऊँगी। तो अब रखा है हमारा पनीर, अब इसी में डाल देंगे हम पनीर को। थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में कि इसमें अच्छा नमक मसाला फिट जाए, पनीर टूटे भी ना। पनीर तो वैसे भी टूटना नहीं है क्योंकि हमने इसको फ्राई कर लिया है। कच्चा डालेंगे तो हमारा पनीर टूट सकता है, तो इसको हमने थोड़ा ही फ्राई किया है, ज़्यादा भी नहीं किया। इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे। आप जितना ग्रेवी बना बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। हम ग्रेवीदार बनाएँगे आज पनीर मटर। देखिए अब इसमें हम पानी डाल लेंगे। आप सूखा बनाना चाहते हैं तो आप सूखा भी बना सकते हैं, हम ग्रेवीदार बना रहे हैं। देखिए फ्रेंड हमारी सब्जी बनके तैयार है। अब इसमें हम धनिया डाल देंगे। धनिया से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें, दिखने में भी अच्छी लगती है। तो अब इसको हम मिक्स कर लेंगे और गैस को कर देंगे बंद, करके दिखाएँगे आपको। देखिए फ्रेंड हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है मटर पनीर की। देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है, गाढ़ी भी है बहुत। इस तरीके की आप भी बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है और इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मैंने इस तरीके की बनाई है ग्रेवीदार सब्ज़ी मटर पनीर की। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.